ओके, प्रेज लॉर्ड। प्रभु की स्तुति हो। प्रभु ने फिर से हमें इकट्ठा किया है। प्रभु के पवित्र वचन पढ़ना, सुनना, हर रोज प्रभु के वचन का अध्ययन करना जरूरी है। आज थोड़ी बातें हम बाइबल से सीखेंगे। रोमन की पत्री आठवां अध्याय चौदह पद में पौलुस कहता है, जो आत्मा के चलाए चलता है, जो आत्मा से चलता है, पवित्र आत्मा के अगुवाई में चलता है, वो परमेश्वर का बेटा है। आमीन। उसके बारे में थोड़ा चर्चा करेंगे, प्रभु के वचन से सीखेंगे। हम सारे चाहते हैं कि हम परमेश्वर के बच्चे हो जाए और हम चाहते हैं हम परमेश्वर के साथ हमारा रिश्ता नाता रहे। आमीन। आओ प्रार्थना करें। पिता यीशु मसीह के नाम में हम झुकते हैं। धन्यवाद आज के दिन के लिए, धन्यवाद ये संगति के लिए। प्रभु आपने हमें अनुग्रह दिया है, प्रभु जीवन दिया है। आज खास प्रभु हमारे भाई रवि के लिए धन्यवाद करते। आपको पहचाने, आपको जाने, आपके आत्मा से चलाए, चलायमान हो, आपकी अगुवाई में चले। आप प्रभु उसको जैसा चाहते हो ऐसा उसको आप बनाओ। उसका सोचना, उसका बोलना, उसका व्यवहार, उसकी जिंदगी, उसका जीवन पूरा आपके जीवन, आपके आत्मा के अनुसार, आपके दिल को जो भाता है ऐसे अनुसार उसका जीवन हो। हम सबका यही जीवन हो, ये प्रार्थना है प्रभु। प्रभु प्रार्थना करते हैं हमारे जो वचन हम आज प्रभु पढ़ने, सुनना, सीखना चाहते हैं, हमसे बात करो। मेरे भाई बहन जो जुड़े हुए सुनते, सबको आशीष मिले यीशु मसीह के नाम में, आमीन, हालेलुया। तो रोमन की पत्री आठवां अध्याय इसका चौदह पद पढ़े तो वहां पे यह बात लिखी है,
इसलिए कि जितने लोग परमेश्वर के आत्मा के चलाए चलते हैं वह ही परमेश्वर के पुत्र हैं।
वे ही आज संसार में सब लोग कहते हैं कि मैं परमेश्वर का बेटा हूं, हम भी परमेश्वर के संतान हैं। नहीं, वे ही परमेश्वर के संतान हैं जो पवित्र आत्मा के चलाए चलते हैं। यह हमें पता है यीशु मसीह, यीशु मसीह वो कैसे चला, उसको किसने अगुवाई दी, उसको कैसे सोच आया। हम सब चाहते कि हम भी पवित्र आत्मा के चलाए चले। हम कैसे पवित्र आत्मा के चलाए चले? जो पवित्र आत्मा की अगुवाई में चलते या जो लोग पवित्र आत्मा ही उन्हें चलाता है, ये दो बात से हम कह सकते हैं कि पवित्र आत्मा से इंसान चला। बोलना इंसान का नहीं होता है, पवित्र आत्मा बोलता है। या दूसरा, पवित्र आत्मा उसको कहता है ये बोल, ये बोल, ये कर, ये कर, ऐसे चलता है। दो रीति से संसार में जो मसीही भाई बहन है वो चलते हैं। कई लोग पवित्र आत्मा से भरपूर होकर वो नहीं चाहते, वो नहीं सोचते, वो नहीं समझते, वो नहीं चलना चाहते, फिर भी पवित्र आत्मा उनको लेके जाता है, बुलवाता है, सिखाता है, समझाता है, या फिर कहे कि पवित्र आत्मा ही काम करता है तो वो पवित्र आत्मा के चलाए चल, चला, ऐसे हम कहते हैं। या फिर कोई सुनता है पवित्र आत्मा की आवाज और पवित्र आत्मा जो कहता है वो आज्ञा को मानकर चलते हैं लोग। तो दो तरह से लोग पवित्र आत्मा की अगुवाई में चलते हैं। यीशु मसीह भी पवित्र आत्मा की अगुवाई में चला। हम पवित्र आत्मा की बात जब मानते हैं तो हम ऐसे कहेंगे हमने चलाए, उसके, उसने हमें चलाया, उसने हमें अगुवाई करी, उसने हमें बल दिया, उसका सामर्थ से हम थोड़ा चल पाए, उसकी आवाज सुनकर हमें बुद्धि मिली। पवित्र आत्मा की आज्ञा मानना, पवित्र आत्मा का ज्ञान, पवित्र आत्मा के शब्द हो, पवित्र आत्मा के विचार हो, पवित्र आत्मा के काम हो, पवित्र आत्मा की समझ क्यों ना हो, या फिर पवित्र आत्मा के हमारे में गुण क्यों ना हो, तो हम कहेंगे कि ये सारा जो है वो पवित्र आत्मा से मिला है। संसार में जो सोच आती है, आज एक भाई का फोन आया, बोले बीमारी के बारे में कहते, कहता था कि बीमार हम होते क्या, कैसे पवित्र आत्मा आ, प्रभु क्या हमें शिक्षा करता है, या फिर शैतान का ये हमला होता है, या फिर ये बीमारी आती कैसे है, उसके बारे में थोड़ी बातें उससे मैंने करी। बोले पहले मैं जो छोटा था तो किसी ने बोल दिया कि भाई पेट में दर्द होता है तो अपेंडिक्स, तो सब मुझे डर लगता था कि मुझे थोड़ा भी एक बार दर्द हो गया ऐसा कि, और मुझे याद आया लोग कहते थे, बच्चे जब मैं स्कूल में था लोग कहते थे वो अपेंडिक्स का होता है, वो कटवाना पड़ता है, बोले बड़ी हो जाती है या चिपक जाती है तो कटवाना पड़ता है। तो यही सोच मुझे आया, जब भी मुझे पेट में दर्द हो तो वो संसार के बात जो थी वही मुझे लगे, वही हो गया लगता है, वो जो हो रहा है वही मुझे भी लगता है। ऐसे ऐसे करके बोले मैं डरता था, और मैं छोटा बच्चा था तब से मैं कहता था प्रभु मुझे ये सब नहीं अच्छा लगता है, ये डॉक्टर वॉक्टर मैं मानता नहीं हूं। पर सच बात थी वो डरता था ब्रदर कि मुझे ऑपरेशन करवाना पड़े, चीरा फाड़ करना पड़े। कई कई जो शादीशुदा होते, सुदा माने तो शादी वाले जो होते उनको डराया जाता है, शादी हुई अभी तुझे पता चलेगा, अभी तो तू नई नई है, पता चलेगा कैसा त्रास कैसा परेशानी होता है, बच्चा को काट के निकालना पड़ता है, ओ मैं बच्चे नीचे बच्चा नीचे, ऐसे डरा डरा करते। संसार के लोग से लोग चलते हैं। लोग ने कुछ कह दिया, बोले ये करना है, हाँ मुझे ये करना पड़ेगा, क्योंकि वो उसने औरत ने ये कहा, वो आदमी ने ये कहा, ये बाबा ने ये कहा, ये फकीर ने ये कहा, ये बोले ये इस आदमी ने कहा, ऐसे कर कर हम लोग जो कहते हैं वैसे चलते हैं और हमें बड़ी खुशी भी मिलती है, या फिर हम जिस पर विश्वास करते हैं तो हमें अच्छा लगता है, बात सुनना, आज्ञा मानना हमें अच्छा लगता है। जैसे मान लो मैंने बोल दिया ऐसे नहीं गाने का, तो आपको बुरा लगता है, नहीं मैं अपना गाना चाहती हूं, पर मैंने क्या किया, आपकी जो आवाज है, आपका जो सोच है, आपका जो ज्ञान है, आपका जो चलना है, आपका जो बजाना, आपका जो सुंदरता गाना है, उसको मैंने बिगाड़ा और मैं चाहता हूं कि नहीं ऐसे गाओ, तो आपको जरा दिक्कत होती है। और वो जो होता है, आप चलायमान होते हो, किसी और से चलायमान होते तभी आपको पता चलता है ये बड़ा कठिन है, मैं तो चल पाता हूं, पर कोई कहता है ऐसा नहीं ऐसे गाने का, तब हमें बड़ा कठिन लगता है। इसके जैसे गाने का भी ऐसे ही पवित्र आत्मा जब हम चलाता है, हमें चलाता है, हमें थोड़ी दिक्कत रहती है, हमें थोड़ा तकलीफ होती है। हम हमारा ही सुनते हैं, हम संसार का सुनते हैं, हमारे माँ बाप का सुनते हैं और चलते हैं और सोचते हैं उन, उनकी सोच पर पवित्र आत्मा की अगुवाई में हमें चलना है। आमीन। निर्गमन की किताब यदि पढ़े, इकतीस अध्याय तीसरा पद पढ़े, तो यहां पे लिखा है जो सारे लोग थे पवित्र आत्मा से भरपूर लोग थे, और
और मैं उसको परमेश्वर की आत्मा से, जो बुद्धि, प्रवीणता, ज्ञान और सब प्रकार के कार्यों की समझ देने वाली आत्मा से परिपूर्ण करता हूँ।
आमीन। तो मैं ही परिपूर्ण करूंगा। कैसे डिजाइन बनाना है, कहां से लकड़ा काटना है, कैसे कारीगरी करना है, ये सारा मैं ही दूंगा। मेरा भवन बनाना है, मैं ही का सब बुद्धि दूंगा, चिंता मत करो। Praise Lord. तो हमें जो सोच मिलती है या तो संसार से या तो पवित्र आत्मा से। जब हम पवित्र आत्मा से चलायमान चलते, यानी पहली बार तो आवाज सुनते, वो कहता है बपतिस्मा लो, वो कहता है प्रभु भोजन लो, वो कहता है गीतों गाओ, ये वो कहता है बाइबल पढ़ो, वो कहता है प्रार्थना करो, वो कहता है उपवास करो, वो जो जो प्रभु कहता है वो वो हम करते हैं। एक समय आता है हम नहीं रहते, पवित्र आत्मा हमें एक जगह से दूसरी जगह लेके जाता है। पहली बार तो अब्राहम निकला कि भाई मुझे परमेश्वर मिला है और मुझे सब कुछ छोड़ देना है, और प्रभु के कहने के अनुसार निकला। फिर तो ऐसा हुआ कि वो कहां जाता था उसको समझ ही नहीं आया। ऐसे इब्रानी पत्री ग्यारह अध्याय में, अम, लिखा है, ग्यारह अध्याय, इब्रानी ग्यारह अध्याय उसका आठवें पद में लिखा है, जी कहां पे जाता था उसको पता ही नहीं चला। जैसे दाऊद पवित्र आत्मा से भरपूर हो गया, क्या बोलता था उसको समझ में नहीं आया। वो कहता था मैं प्रभु ने मेरे प्रभु से कहा। अगर उसने सोचा होता कि ये मैं बोल रहा हूं प्रभु ने मेरे प्रभु से कहा तो तो गड़बड़ी हो जाएगी, क्योंकि मैं तो मानता हूं एक ही पर प्रभु है, एक ही परमेश्वर है, यहोवा एक ही सर्वसमर्थ प्रभु है, और मैं क्या बोल रहा हूं, प्रभु ने मेरे प्रभु से कहा, ये कैसी बात हो गई, प्रभु ने मेरे प्रभु से कहा। तो दाऊद भी, यीशु मसीह कहता है, दाऊद ने जब कहा उसको समझ में नहीं आई, वो क्या कहता था, पवित्र आत्मा से वो बोला। Praise Lord. ऐसे ही जब हम आत्मा से चलते हैं हमारी समझ शक्ति नहीं चलती है, तो आत्मा के चलाए चलते हैं वे सारे परमेश्वर के बेटे हैं। पहली बार तो हम पवित्र आत्मा की आवाज सुनते या सेवक के मुंह से सुनते या बाइबल पढ़कर सुनते और वो अनुसार करते हैं। बाइबल में लिखा है गाली मत बोल, बाइबल में लिखा है गुस्सा मत कर, बाइबल में लिखा है झूठ मत बोल, बाइबल में लिखा है, ऐसे अनुसार हम चलते हैं। फिर ऐसा हो जाता है हमें झूठ बोलने की तकलीफ होती है, हम झूठ नहीं बोल सकते। फिर ऐसा होता है मैंने गलत किया, ये गलत किया, ऐसा होता है। लुका का सुसमाचार चौथा अध्याय पहले पद पढ़ो तो वहां पे लिखा है यीशु मसीह ने बपतिस्मा लिया और
फिर प्रभु यीशु पवित्र आत्मा से भरा हुआ यरदन से लौटा और चालीस दिन तक आत्मा के सिखाने से जंगल में फिरता रहा।
हाँ। आत्मा सिखा या आत्मा ने सिखाया या आत्मा के अगुवाई में या आत्मा पूरे आत्मा के कंट्रोल में। जैसे मान लो किसी को होता है ना, मान लो किसी ने पी लिया, पी लिया हरा जो कुछ है, तो जब हो जाता है पी, पी लिया, पी लिया होता है तो सब पीला पीला दिखता है, बोले सब कुछ दिखता जो है तो वो इंसान को पता नहीं चलता है मैं कहां पे गड्ढे में हूं या मैं आसमान में हूं, तो उसको लगता है आसमान में, पर गिरे होते हैं नीचे, तो सब कुछ उसको जो लगता है मारते हैं तो बोले मुझे तो लगता है यार मेरे को यार शाबाशी दे रहे हैं। शाबाशी क्या बोलते हैं हिंदी में, क्या बोलते हैं उसको, शाबाशी होते हैं, शाबाश शाबाश शाबाश। हमारे एक ब्रदर है, वो नकली नहीं असली वाले। तो आत्मा जब आता है तब इंसान बेहोश जैसा हो जाता है। यीशु मसीह आत्मा के गवाही में चला। आमीन। यीशु मसीह परमेश्वर का बेटा बना। हम भी परमेश्वर के बेटे हो जाते हैं जब आत्मा से चलते हैं। संसार की बात हमें नहीं सुननी। आमीन। संसार कहता है ये होता है वो होता है, नहीं सुनना है। लुका सुसमाचार दसवां अध्याय इक्कीस पद पढ़ो तो जब चेले आनंद करके आए, प्रभु हमारे हमने जब दुष्ट आत्मा को निकाला तेरे नाम से निकल गए, हमने बड़े बड़े ऐसे बड़े काम किए प्रभु, लोग चंगे भी हो गए, भूत भी निकले, खुश होकर आए। तब प्रभु ने कहा, आत्मा से भरपूर होकर कहा, आत्मा से भरपूर होकर हंसा, खुश हो गया। क्या लिखा है?
उसी घड़ी प्रभु यीशु पवित्र आत्मा से आत्मा में होकर आनंद से भर गया और कहा,
आमेन, आमेन, आमेन। आनंद। कहीं किसी की मजाक करते तो हमें आनंद मिलता है, बोलते मुझे तो आत्मा में बहुत आनंद मिला। ये गलत आनंद है। वो गिर गया, गिर गया, देखो आनंद मिला। आनंद गलत है। कई बार हमें जो आनंद मिलता है हमें लगता है पवित्र आत्मा नहीं, यह पवित्र आत्मा का जो आनंद है, यानी पवित्र आत्मा की अगुवाई में जो आनंद मिलता है, पवित्र आत्मा की चलाए जो हमारे हृदय में आनंद मिलता है, वचन पढ़ते हैं आनंद मिलता है, समझ मिलती है, पवित्र आत्मा से जो आनंद मिलता है, तो हम कह सकते हैं कि भाई पवित्र आत्मा से जो चलता है, इसको खुशी मिली पवित्र आत्मा की ओर से, इसको यह समझ मिली पवित्र आत्मा की ओर से, ये सोच मिली पवित्र आत्मा की ओर से, ये शब्द मिले, बड़े ज्ञान के शब्द मिले, ये तो असाधारण नहीं है, ये तो आसमानी है। तो पवित्र आत्मा की से भरपूर होकर यीशु मसीह आनंदित हो गया और कहा, पिता धन्यवाद, ये सारी बातें तूने मेरे चेलों को बताई है। Praise God. तो प्रभु खुश हो गया, आनंदित हो गया, क्योंकि चेलों को, को समझ परमेश्वर ने दी। लूका सुसमाचार सातवां अध्याय तेरह पद पढ़ो तो यहां पे लिखा है, जब
विधवा स्त्री को देखकर प्रभु को तरस आया,
वो विधवा रोती थी, बेटा मर गया था, और
प्रभु को तरस आया और उससे कहा, मत रो।
और
तब उस, तब उसने पास आकर अर्थी को छुआ
अर्थी ले जा रहे थे, छुआ।
और उठाने वाले ठहर गए।
आमीन। हमें कई बार दुख होता है, बेचारा नहीं, पवित्र आत्मा के अगुवाई में चलोगे तो कई बात ही आपको दया आनी चाहिए, सब पर तरस नहीं आना चाहिए। अरे गिर गया देखो ना, वो मिट्टी का है, अरे नहीं टूट गया, मिट्टी का है। कई लोगों को डर दर्द होता है। एक वीडियो रखा था, उसमें एक स्टैचू था, वो जल रहा था और सारे लोग ऊपर चढ़ गए, इसको बचाओ बचाओ, माँ है, बोले बचा लो बचा लो। लोग वो ऐसे डरते थे, रोते थे, अरे रे ये पुतला जल रहा है, ये पुतले को बचाओ। अपना झाड़ बाड़ साट बाट को निकाल के बोले उसको, बोले ठंडा कर दो, बंद कर दो, आग बुझा दो। कई बार हमें होता है, मान लो किसी ने कुछ हमें दिया होता है, टूट जाता है तो हमें रोना आता है, कितना। यीशु मसीह को जो तरस आया, यीशु मसीह को जो दया आई, ये औरत को देखकर, ये आत्मिक बात है।
ऐसा नहीं हम संसार के होते तो क्या सोचते, अभी ये औरत को कौन संभालेगा, उसका एक बेटा था जो कमाता था, अब ये भी, ये, ये तो बुढ़ी हो गई है, ये तो उसका हस्बैंड भी, पति भी नहीं है रहा है, हमें भी तरस आता है। यीशु को जो तरस आता है, हमारे तरस में बड़ा अंतर है। हमारा तरस जो आता है, दया आती है, हम कुछ कर नहीं पाते हैं। यीशु को जो दया आई, पवित्र आत्मा से आई। पवित्र आत्मा ने कहा मुझे बहुत तरस आ रहा है। पिता ने कहा मुझे बहुत तरस आ रहा है। यीशु ने कहा मुझे बहुत तरस आ रहा है। ये जो तरस आई, उसने कुछ किया। और ये जो अर्थी में जवान था, उसको कहा बेटा खड़ा हो जा, मुझे तेरी मां पर तरस आ रहा है। आमीन। हम कुछ नहीं कर पाते तो पवित्र आत्मा की ओर से कुछ नहीं हुआ है। यदि पवित्र आत्मा ने हमारे में तरस, भूख या दया पैदा की है तो हम कुछ कर पाते हैं। सिर्फ प्रभु दया दया नहीं देता है। कई लोगों को दया आ जाती है, हम कहते हैं कितने दयालु लोग हैं, देखो सबको बांटते हैं। बोले क्या करता है, घर दिया, घर नहीं, थोड़ा थोड़ा खाना देते हैं, फोटो भी खिंचवाते हैं। ये दया, संसार की दया अलग होती है। चैरिटेबल ट्रस्ट ये क्रिश्चियन लोगों ने शुरुआत किया था, अब शुरू हुआ है। सब लोग बोलते हैं हमें ट्रस्ट खोलना है, ट्रस्ट खोलना है, धंधा करना है, दया करना है। फूड पैकेट भी डालते लोग, कहां से? आसमान से। बोले जिसको मिले उसको पानी में तो पानी में डालते रहते, बोले खाओ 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 खाओ। हम भी जाते थे पानी देने के लिए ट्रक भर के। वो समय तो कैमरा था नहीं, नहीं तो हम खींच लेते। तरस कुछ आता नहीं, बस चलो भाई मजा आएगी, सेवा करेंगे, सेवा करने जाएंगे। पवित्र आत्मा की से आनंद, पवित्र आत्मा से तरस या दया किसी पर होना। मार्क का सुसमाचार 6 अध्याय 34 पद।
उसने निकलकर बड़ी भीड़ देखी
बड़ी भीड़ देखी, तरस खाया।
और उन पर तरस खाया,
और हम देखे, बड़ी भीड़ देखे तो हमें तरस ना आया, हमें तो लगे अरे बाप रे कितने सारे मेरे फॉलोअर्स है, कितने सारे मेरे पीछे चलने वाले लोग हैं, देखो हमें तो बड़ी आनंद मिले। यहां पे यीशु को तरस आया क्योंकि उसको पता था मुझे मरना है, मैं चला गया तो ये सारी भीड़ को क्या होगा। मैं जो सुनाता हूं, मैं जो सिखाता हूं, मैं जो इनके बीच में चमत्कार करता हूं, कोई बीमार लोग आए, कोई प्यासे लोग आए, किसी की जरूरत है, किसके बच्चे बीमार हो गए, किसकी बूढ़ी मां बीमार होगी, किसी का भाई बीमार होगा, कई सारे भीड़ को देखकर प्रभु को तरस आया और कहा, क्या कहा है?
क्योंकि वे उन भेड़ों के समान थे
इनको देखा, भेड़ समान देखा,
जिनका कोई रखवाला न हो।
जिनका कोई रखवाला ही नहीं। तो रखवाले भी ना भेड़ को देखकर, ये भेड़ भीड़ को, प्रभु को ये भीड़ को देखकर तरस आया, जैसे चरवाहे बिना की भेड़ हो।
उनको कोई समझाने वाला, सिखाने वाला कोई नहीं। हम तो ज्यादातर दुनिया में देखा है, भीड़ को देखकर लोग गुमराह करते हैं, भीड़ को देखकर लोग उल्लू बनाते हैं और भीड़ को देखकर लोग लूट लेते हैं। पर यीशु को तरस आया कि इन लोग को मेरा सहारा, मुझ पर भरोसा करते, इनके ऊपर कोई अगवा नहीं है। तरस आया कि इन पे कोई भरो-, ये लोग किस पे भरोसा करेंगे? ये तो आशा बिना के लोग है बेचारे। इनको कोई कहेगा वहां जाओ, वो बाबा के पास जाओ, ये टपोरी बाबा के पास जाओ, वो गुफा वाले बाबा के पास जाओ, वो चट्टान वाले बाबा के पास जाओ, ये कब्र है वहां उसके पास जाके बाबा के पास जाओ, तो लोग बेचारे चले जाएंगे। बोले ये लेके जाना, काला लेके जाना, दोरा लेके जाना, धागा लेके जाना, नींबू मिर्चा सब लेके जाना, बोले चावल भी लेके जाना, दो बी-, दो सिगरेट भी लेके जाना, काली लेके जाना, बोले मंग-, बैंगन भी लेके जाना, उसकी भी बीबी है। तो बे सब कुछ लेकर लोग बेचारे खड़े खड़े होते लाइन में। बोले नारियल लेके जाओ, कितने का? पंद्रह बीस, बीस रुपए का ले जाओ, पचास रुपए का है। ऐसे करके लोग भीड़ जाती है। आप उसको कुछ भी सिखाओ भीड़ को, बेचारे जिस जो जिसका सहारा नहीं होता है। तो यीशु को तरस आया, उसने कहा कि ये लोग के लिए कोई चरवाहा नहीं है। फिर प्रभु ने अपने चेलों से कहा, मेरे चेले प्रार्थना करो, मजूर परमेश्वर भेजे, साहब को नहीं मजूर भेजे, जिससे ये सारी जो भीड़ देख रहा हूं उन पर कोई तरस खाए। तो पवित्र आत्मा की अगुवाई में जब चलते हैं तो तरस पैदा होती है, हमें दया पैदा होता है। सब लोगों पर दया आती है तो आप अच्छे आदमी हो। अब बुरे आदमी नहीं हो, बहुत अच्छे आदमी हो, पर पवित्र आत्मा से आपको तरस पैदा नहीं हुई है, या फिर आपको दया पैदा नहीं हुई है, आपको प्यार नहीं पैदा हुआ है, ये तो आपका स्वभाव है। आप तो, आप तो बचपन से अच्छे थे, बचपन से आपने कोई कुछ गलत नहीं किया, सबको, सबको बांटते थे। बचपन से घर में कोई आता था आपको लोट देते थे, चावल देते थे, आप तो बड़े अच्छे, ये केला भी देते थे। अच्छे आदमी ऐसे होते हैं संसार में। तो ऐसा नहीं कह सकते कि पवित्र आत्मा के अगुवाई में नहीं, वो बचपन से अच्छे आदमी। पर यीशु मसीह को गुस्सा भी आया, यीशु मसीह को दया भी आई। मार्क उसका आठ दो पद पढ़ो,
मुझे इस भीड़ पर तरस आता है,
ये भीड़ पर तरस आ रहा है,
क्योंकि यह तीन दिन से बराबर मेरे साथ है और उनके पास कुछ भी खाने को नहीं।
तो प्रभु को तरस आया। ये लोग भटके हुए भेड़ समान, इन पे कोई चरवाहा नहीं है। हमें तरस नहीं आता है। मान लो कोई किसी का, अ, बीबी मर गई, या फिर किसी का शौहर मर गया, बच्चा मर गया, हमें तरस नहीं आता है।
पवित्र आत्मा से हम जब अगुवाई में चलते हैं तो ये सारा पैदा होता है, प्रभु हमारे में ये करवाता है जिससे हम कुछ करें। मार्क एक, इकतालीस।
उसने उस पर तरस खाकर हाथ बढ़ाया।
यीशु ने एक आदमी को देखा जिसको कोढ़ था और उसको तरस आया।
उसने उस पर तरस खाकर हाथ बढ़ाया और उसे छूकर कहा, मैं चाहता हूं तो शुद्ध हो जा।
आमेन। तो पवित्र आत्मा की अगुवाई में प्रभु को तरस आता था और वो सारा दैहिक नहीं था, शारीरिक नहीं था, आत्मिक था। आमेन। हमें जो ढूंढते हैं हम ज्यादातर वो शारीरिक बात ढूंढते हैं, आत्मिक बात नहीं ढूंढते हैं। जखारिया सातवां अध्याय नौवां पद पढ़ो तो वहां पे लिखा है, अपने भाई जो है, क्या लिखा है?
सेनाओं के यहोवा ने यों कहा है, खराई से न्याय चुकाना और,
खराई से, सच्चाई से न्याय चुकाना।
और एक दूसरे के साथ कृपा और दया से काम करना।
आमीन। एक दूसरे पर दया से काम करना, अपने भाइयों पर दया से काम करना। आमीन। हमें तरस आना, पवित्र आत्मा से आना, आनंद आना पवित्र आत्मा से आना, शांति सुकून होना पवित्र आत्मा से होना, ये जरूरी है। तब हम कह सकते हैं कि पवित्र आत्मा की अगुवाई में इसको आनंद मिला, पवित्र आत्मा की अगुवाई चलाए उसको देखो तरस आ गया। प्रकाशित वाक्य पांचवा अध्याय चौथे पद में यूहन्ना देखता है, क्या देखता है? वो देखता है, एक पुस्तक देखता है, एक बुक देखता है, एक किताब देखता है, और किताब पूरी मुद्रा की हुई थी और सारे सवाल थे, सारे सवाल, ढेर सारे सवाल थे। और यूहन्ना रोया, मुझे समझ में नहीं आता है ये किताब में क्या लिखा है, और रोने लगा। देखो ये आत्मिक आदमी, खुद ये यूहन्ना कहता है मैं आत्मा में था। वो एक दस यूहन्ना एक दस पढ़ोगे तो वहां पे यूहन्ना कहता है मैं आत्मा में था। तो ये आत्मा में रोने लगा, क्यों? समझ में नहीं आता है। हम बाइबल पढ़ते हैं, समझ में नहीं आता है, पवित्र आत्मा रोता है। इसको ये पढ़ा तो सही, समझ तो आता नहीं इसको, ये, ये कुछ समझने की कोशिश भी नहीं करता है। बस बाइबल खोला, पप्पी करी, बाइबल रख दिया, अपने काम में चला गया, समझ नहीं आता है। यूहन्ना लिखा है
और मैं फूट फूट कर रोने लगा,
फूट फूट कर रोने लगा,
क्योंकि उस पुस्तक के खोलने या उस पर दृष्टि करने के योग्य कोई न मिला।
कोई नहीं था सम, समझने के लिए, समझाने के लिए। हम बाइबल पढ़ते हैं और समझ नहीं आता है, और यदि हम रोते हैं प्रभु मुझे समझ में नहीं आया, मुझे समझाओ प्लीज प्रभु, तो प्रभु कहेगा वाह, आमीन। और हम एक दूसरे बात, मान लो कोई लड़की है, लड़का है, बोले मेरे को समझती नहीं है ये तो बरसों से। बहुत रोते हैं इंसान, मुझे समझती नहीं है, अरे मैं इसको समझता नहीं हूं। <laughs> ऐसे करके लोग संसार वाले रोते हैं। यूहन्ना फुट फुट कर रोया बाइबल के लिए, ये प्रकाशित वाक्य के लिए, ये सारा आगे क्या होने वाला है उसके बारे में सोच सोच कर कि क्या होगा मुझे समझ में नहीं आता है, समझाओ प्रभु। नहेम्याह देखो, उसने भी जब सुना कि यरूशलेम के कोट जो नगर है बचाने की जगह कोट हो, हुआ करता था पहले के समय में कि कोई उस पे चढ़ाई न करे। पहले के समय में जो शहर होता था उसके आसपास कोट रहते थे। आप सोनगढ़ गए हो, वहां पे गढ़ बोलते हैं, सोनगढ़, ऐसे कई सारे गढ़ होते, पूरे किले होते, वहां राजा रहता है। बोले ऊपर आए तो क्या मारेंगे मारेंगे। तो कोट वो टूट गया था यरूशलेम का और जलाया गया था शहर को। तब नहेम्याह एक चार,
ये बातें सुनते ही मैं बैठकर रोने लगा
नहेम्याह रोने लगा,
और कितने दिन तक विलाप करता
मैं कितने दिन तक विलाप,
और स्वर्ग के परमेश्वर के सम्मुख उपवास करता और, और यह कहकर प्रार्थना करता रहा।
उपवास और प्रार्थना। तो इतना रोया कि इसने भी उपवास भी किया, रोया भी और
विलाप।
प्रार्थना भी की। आमीन। विलाप किया, उपवास किया, प्रार्थना की। तो ये देखो आत्मा से चलाए लोग जो है इनको कैसा होता है। हम जो होते हैं, मेरा बात नहीं मानता है तो रोता है, मेरी बात मेरी बात, बात नहीं मानती है तो हम रोते हैं, मेरा नहीं सुनती है रोते हैं। हम संसार के लोग, गाड़ी टूट गई, ये टूट गया, रोते हैं। हम संसारिक बातों पर रोते हैं। ये आत्मिक आदमी देखो, ये लोग का जो रोना है, इन लोग का जो हंसना है, इन लोग का जो देखना है नजरिया, इनकी जो बिनती निकलती है, इनका जो सोच निकलती है, दया निकलता है, ये तरस जो निकलता है, चलाए होते ये पवित्र आत्मा के अगुवाई में चलते। आमीन। Praise Lord. एक समय पतरस भी रोया। पतरस ने तीन बार यीशु का इनकार किया। मत्ती के सुसमाचार छब्बीसवां अध्याय का
पचहत्तर।
पचहत्तर वचन पढ़े।
तब पतरस को यीशु की कही हुई बात स्मरण आई
यीशु ने कहा था, देख पतरस, आज रात तू मेरा इनकार करेगा, तीन बार इनकार करेगा। पतरस ने कहा नहीं करूंगा प्रभु, मैं नहीं करूंगा। और
कि मुर्ग के बांग देने से पहले तो तीन बार मेरा इनकार करेगा, और वह बाहर जाकर फूट फूट कर रोने लगा।
तो पतरस रोया। क्यों रोया? क्यों रोया?
पवित्र आत्मा ने उसको रुलाया? नहीं, उसको दिल में चोट आ गई, मैंने गलती करी। ये इतना अच्छा आदमी यीशु मसीह, कभी उसने कुछ बुरा नहीं किया। मैं अपने घर पे ले गया, मेरी सास बीमार थी, चंगाई दी, सब जगह पे भला करता था, किसी पे गंदी नजर नहीं करी, किसी को गंदा गंदी तरह से देखा नहीं, न छुआ। ये कोई कितना अच्छा आदमी था और इसको मैंने नहीं पहचानता हूं ऐसा बोला। ये इसको तो मैं पहचानता हूं, बड़ा अच्छा आदमी, उसके लिए तो मैं मरने की बात करता था। मुझे बड़ा दर्द दुख होता है कि ये अच्छे आदमी के लिए मैंने इसका इनकार कर दिया और अपने आप के लिए रोने लगा पतरस। पर पवित्र आत्मा से जब आप रोने लगते हो तो ऐसा कहा जाता है कि आपको पवित्र आत्मा के अगुवाई में आप चलते हो। आमीन। लूका का सुसमाचार आठवां अध्याय इसका बावन पद।
बावन। सब उसके लिए रो पीट रहे थे,
संसार के सारे लोग यीशु को क्रूस पर ले जाते थे, तब देखकर देखकर,
रो पीट रहे थे, परंतु प्रभु ने कहा, रो मत, वह, वह मरी नहीं परंतु सो रही है।
अरे काहे को रोते हो? ओके माफ करो, ये लूका आठवां अध्याय। यीशु मसीह को याईर के घर पे लेके गए। याईर की बेटी जो बारह साल जैसे थी उसको, वो मर गई और सारे लोग वहां पे इकट्ठा हो गए। बोले लड़की तो मर गई, अभी ये गुरु को काय को लेके आया, ये गुरु जी आया है, वो क्या करेगा, ये भी यहां बैठ के रोएगा, बच्ची तो मर गई है। और सारे लोग यहां पे लिखा है रो रहे थे। तब प्रभु ने कहा रो मत, मैं आ गया हूं। और कहा लड़की सो गई है। Praise Lord. तो पवित्र आत्मा की अगुवाई में याईर ने कहा, इसलिए यीशु नहीं गया। पवित्र आत्मा ने कहा याईर कहता है, बुलाता है तो जाने का। आमीन। तो पवित्र आत्मा कहे तो जाने का, पवित्र आत्मा ना कहे तो नहीं जाने का। आमीन। यूहन्ना ग्यारह अध्याय पैंतीस पद पढ़ो तो यहां पे लाजरस की बात है। लाजरस बीमार हो गया और मर भी गया। यीशु वहां आया, यीशु भी रोया, यीशु आके रोया। हमें लगता है साधारण आदमी जैसा प्रभु है, रो रहा है। हाँ, ये तो साधारण बात है, कोई किससे प्यार करता हो तो मर जाता है तो रोना तो आए। तो पवित्र आत्मा के अगुवाई में चलने वाला यीशु मसीह, जो ये परमेश्वर का बेटा, हम भी अगर चले तो हम भी परमेश्वर के बेटे हैं। Praise Lord. यीशु मसीह इसीलिए नहीं रोया, अरे अरे लाजरस मर गया, मैंने उसकी बॉडी भी नहीं देखी है, तो कहां? बोले कब्र में। चार दिन हो गए, उसका फेस तो देखना था, उसकी अंतिम, उसका मेरे को चेहरा तो देखना था। कई लोग रखते हैं, बच-, जो लाश होती है, डेड बॉडी होती है, और रखते हैं, बोले आने दो, चेहरा दिखा देते, फिर निकाल करते। तो चेहरा देखना बड़ा बात होता है। अंत समय में बोले यीशु को चेहरा नहीं दिखाई दिया, चेहरा भी देखने को नसीब न मिला, यीशु मसीह भी रोया। लोग कहते यीशु मसीह साधारण इंसान जैसे ही था, इसीलिए उसको भी अपना मित्र था। लाजरस तो उसका यीशु का मित्र कहा गया है, और लाजरस मित्र यीशु का दोस्त मर गया और यीशु दोस्त है तो रोना तो आएगा। तो यीशु इसलिए नहीं रोया कि मेरा लाजरस, मेरा मित्र, मेरा दोस्त, उसको मैं देख नहीं पाऊंगा, इसीलिए नहीं रोया। तैतीस पद पढ़ो तो लिखा है,
जब प्रभु यीशु ने उसको और उन यहूदियों को जो उसके साथ आए थे
सब आके यहाँ पे घर में इकट्ठा हुए थे, रोना धोना चल रहा था। लाजरस को वो लोग दफन करके आए थे। सारा संसार, सारे घर, घर में सारा आसपास का परिवार, दोस्त, सारे लोग, रिश्तेदार मरियम मार्था के घर में इकट्ठा हुए थे। उनका भाई मर गया था, इसीलिए
रोते हुए देखा तो आत्मा में बहुत ही उदास हुआ।
वो भी बड़ा उदास हो गया। आत्मा में लिखा है, आत्मा में उसको बड़ा दुख हो गया। ये लोग कैसे लोग हैं, समाप्त हो गया, खत्म हो गई कहानी क्या। यीशु मसीह को लोगों को देखकर रोना आया। क्यों रोए? तो सैंतीस, थर्टी सेवन पद पढ़े, सैंतीस पद पढ़े। यीशु मसीह क्यों रोया? सैंतीस सत्ताईस पद पढ़े, अड़तीस।
परंतु उनमें से कितनों ने कहा, क्या यह जिसने अंधे की आँखें खोली यह भी न कर सका कि यह मनुष्य न मरता।
तो वहां पे जो लोग इकट्ठा हुए थे वो जानते थे ये आदमी है ना, ये अंधे को देखता करता है, ये आदमी है ना मुर्दे को जिंदा भी करता है, ये आदमी ऐसा है, ऐसे ऐसे बड़े बड़े काम किए, क्या इसमें ऐसी शक्ति नहीं है? आज रो रहा है मेरा दोस्त मर गया, ऐसी शक्ति नहीं है कि ये मरे नहीं, ऐसा कुछ वरदान नहीं दे सकता है क्या? फिर से थर्टी एट,
अड़तीस। प्रभु यीशु मन में फिर बहुत ही उदास होकर
फिर, फिर से उदास क्यों हुए? क्यों हुए कि उदास होकर कब्र के पास चला गया, उदास हो गया।
उदास होकर कब्र पर
ये सारे लोग के सामने मैं संसार का रचयिता, मैंने सारी दुनिया बनाई, ये मेरे लोग, अपने लोग, अपने लोग ही मुझे पहचान नहीं पाते हैं। संसार के पास आया, संसार उससे रचा गया था, संसार ने उसको पहचाना नहीं। जब आपके लोग आपको पहचानते नहीं, आप पर भरोसा नहीं करते, तो आपको क्या होता है? हंसी आती है, रोना आता है। तो प्रभु को रोना क्या लग गया, लिखा है फिर से मन में, दिल में उदास हो गया और चला गया, कब्र की ओर चला गया जहां पे लाजरस को रखा था। इन लोगों को बताने के लिए मैं कौन हूं, पहचानने में तुम गलती करते हो, इसीलिए मैं रोता हूं। बाइबल में लिखा है, इब्रानी ग्यारह छह में लिखा है, विश्वास से प्रभु प्रसन्न होता है। जब आप विश्वास नहीं करते हो तब प्रभु को दुख होता है। प्रभु को दुख हुआ, प्रभु को रोना आया, क्योंकि भरोसा नहीं किया। हमारा यीशु मसीह जीवित है, भरोसा रखो। आमीन, आमीन। जब भरोसा नहीं करते हो तो उसको बड़ी तकलीफ होती है।
उसको दुख होता है। यहाँ पे लाजरस के लिए नहीं, लोग अविश्वास करते हैं। मार्था मरियम तेरे घर में आता हूँ, तू मुझ पर भरोसा नहीं करती है। अच्छी तरह से मरियम तू तो सुनती थी, मार्था तू भी मेरी सेवा करती थी, तू भूल गई। अड़तीस पद,
प्रभु यीशु मन में फिर बहुत ही उदास होकर कब्र पर आया। वह एक गुफा थी और एक पत्थर पर धरा था।
वहाँ पत्थर धरा था,
प्रभु यीशु ने कहा, पत्थर को उठाओ।
पत्थर को हटाओ, उठाओ।
उस मरे हुए की बहन मार्था उससे कहने लगी, हे प्रभु, उसमें से अब तो दुर्गंध आती है,
प्रभु अब तो दुर्गंध आती होगी, चार दिन हो गए उसको कब्र में रखे,
उसे मरे चार दिन हो गए।
और यहाँ पे अब तो गं-, अभी तो बास बदबू आती होगी। प्रभु आप पर विश्वास है ना, नहीं है, पर ये खत्म, स्टोरी खत्म। पर प्रभु ने कहा
प्रभु यीशु ने उससे कहा, क्या मैं, मैंने तुझसे न कहा था कि यदि तू विश्वास करेगी तो परमेश्वर की महिमा को।
मैं यहाँ पे आया हूँ, कब्र के पास आ गया हूँ, पत्थर को हटाने के लिए कह रहा हूँ। मैंने कहा था विश्वास कर तो महिमा देखेगी, विश्वास नहीं करती है मुझे बड़ा दुख होता है। यीशु को दुख हुआ जब विश्वास नहीं किया। तो आत्मिक बात है, जब हम कोई भरोसा नहीं करता यीशु पर, आपको दिल में रोना आता है तो पवित्र आत्मा आपको रुलाता है। आमीन। और यदि आपको पाप, आपकी गलती आपने किया है, ऐसा काम किया है तो रोना है तो स्वाभाविक है, आप रो लो। ऐसा मत कहो पवित्र आत्मा मुझे रुलाया। आपको आपकी गलती याद आई, आपकी, आपकी बेवकूफी आपको याद आई और आप अंदर दिल में हँसते हो। वो हँसी पवित्र आत्मा की ओर से नहीं है, आपकी बेवकूफी है। मुझे तो लूट लिया, लूट लिया, बाहर बाजार में तो लूट ले गए। तो क्या है संसार में? ये है आत्मा की अगुवाई अलग बात है। ये सिखाने के लिए ये सारी बातें मैं करता हूँ कि हमें संसार की तरह नहीं चलना है। आमीन। संसार यानी हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, ये सारा संसार है। ईसाई धर्म है ही नहीं, मसीही धर्म है, मसीहत है। आमीन। ईसा के पीछे चलने वाले मसीह के पीछे चलने वाले हैं होते हैं लोग। आमीन। ये शब्द तो है ही नहीं, मस-, ईसाई, ईसाई शब्द ही नहीं है। ईसाई तो मुस्लिमों ने निकाला शब्द है, ईसाई शब्द है ही नहीं। यीशु के पीछे चलने वाले, मसीह के पीछे चलने वाले मसीही लोग हैं। आमीन। बाइबल में लिखा है दूसरा तीमोथी तीसरा अध्याय छह पद सोलह पद में, ये सोलह सारा बाइबल जो है वो पवित्र आत्मा के अगुवाई में, चेलों में या सेवकों में पवित्र आत्मा भरपूर होकर ये चेले और ये सारे संत और ये सारे दास पवित्र आत्मा की अगुवाई में लिखते गए। सोलह पद,
संपूर्ण पवित्र शास्त्र परमेश्वर की प्रेरणा से रचा गया है।
तो पवित्र आत्मा आता था यशायाह में, यशायाह ने लिखता गया, लिखता गया, लिखता गया।
यिर्मयाह में आया, ये लिखता गया, लिखता गया, लिखता गया। तो पवित्र आत्मा के अगुवाई में लिखावट, पवित्र आत्मा के अगुवाई में आनंद, पवित्र आत्मा के अगुवाई में शब्द, पवित्र आत्मा के अगुवाई में प्रार्थना, पवित्र आत्मा के अगुवाई में आराधना, पवित्र आत्मा से अन्य भाषा, पवित्र आत्मा के से आपको दुख होना या फिर दया किसी पर आना, तरस खाना, पवित्र आत्मा की अगुवाई में चलना, पवित्र आत्मा की अगुवाई में लिखना। तो ये बाइबल जो लिखा गया है, बाइबल वो पवित्र आत्मा की अगुवाई में लिखा गया है, नहीं कि कोई कहानी सुनी हुई, एक पहाड़ था, पहाड़ पे, पहाड़ के ऊपर तो सूरज हुआ था, ऐसी कोई कहानी नहीं, ये पवित्र आत्मा की ओर से। आमीन। और अगर पढ़ो दूसरा तिमोथी, माफ करो, दूसरा पतरस पहला अध्याय इक्कीस पद पढ़ो, तो वहां पे पतरस कहता है ये सारा भविष्यवाणी है, ये भविष्यवाणी जो आई वो पवित्र आत्मा से आया है, इंसान की सोच नहीं। मुझे लगता है बहुत बरसात होगी, होते लोग प्रचार करते, आज सुना होगा आपने, पर वो बीमार हो गए बेचारे, वो अपना कौन है, हाँ, तो कोई लाल होता है, कोई भरा होता है, भरा होता है, तो जो है संसार में अगुवाई ऐसे भविष्यवाणी करते रहते हैं, तो वो आत्मा है, आत्मा उनको दो कहता है कि भविष्यवाणी कर, भविष्यवाणी कर। बाइबल के भी लोग हैं, पवित्र आत्मा कहता है भविष्यवाणी कर, या फिर पवित्र आत्मा खुद बोलता है। आमीन। जब आप मर जाते हो, जब आप मर जाते हो तो आपको लोग उठाते हुए और चलाते हैं, आपको ले जाते हैं। आपको कौन ले जाता है? लोग ले जाते हैं जब आप मर जाते हो। या फिर आप जब जीवित होते हो तो आपको कोई पकड़ कर ले जाता है। तो आज हम थोड़ा थोड़ा जो पवित्र आत्मा के अगुवाई में चलते हैं, हम सुनते हैं, अनुसार चलते हैं। वो कहता है झूठ मत बोल, वो जो प्रभु कहता है वो अनुसार हम चलते हैं, तो हम कह सकते हैं हम पवित्र आत्मा से चलते हैं। और जब हम मुर्दा हो जाते हैं तो पवित्र आत्मा खुद हमें यहां से वहां, वहां से वहां, यहां से वहां चलाता है। आमीन। इक्कीसवां पद,
क्योंकि कोई भी भविष्यवाणी मनुष्य की इच्छा से कभी नहीं हुई।
इच्छा हुई और लिख दिया, इच्छा हुई भविष्यवाणी कर दी, इच्छा हुई देखा ये बड़ा पढ़ता है, ये तो पहला नंबर ही आएगा। अरे यार देखा, हाँ पढ़ता है बहुत, इसीलिए हाँ, तो ये तेरी जो भविष्यवाणी है वो गलत है। पवित्र आत्मा की ओर से जो भविष्यवाणी होती है वो अलग होती है। यहां पे लिखा है कोई भी भविष्यवाणी
मनुष्य की इच्छा से कभी नहीं हुई, पर भक्तजन पवित्र आत्मा के द्वारा,
भक्त जन पवित्र आत्मा की अगुवाई में पवित्र आत्मा के चलाए चल चलते,
पवित्र आत्मा के द्वारा उभारे जाकर
उभारे जाकर
परमेश्वर की ओर से बोलते थे।
पवित्र आत्मा की ओर से, परमेश्वर की ओर से बोलते थे। आमीन। तो मैं बोलना जो है, वो चलना जो है, सब कुछ एक बार आपने पवित्र आत्मा को जीवन दे दिया तो वो आपको चलाएगा। आमीन। जैसे लोग किसको देते हैं?
यीशु को जीवन देते ऐसे पवित्र आत्मा को आपको जीवन देना है। आमीन। और पवित्र आत्मा से आप जब चलते हो, रोमन आठ चौदह में लिखा है, जो पवित्र आत्मा से चलते हैं वो परमेश्वर के हैं। यूहन्ना तीन चौंतीस में लिखा है, जो पवित्र आत्मा से बोलते हैं वो परमेश्वर के हैं। यूहन्ना आठ फोर्टी सेवन सैतालीस, जो पवित्र, जो ईश्वर की आवाज सुनता है वो परमेश्वर का है।
सैंतालीस।
जो परमेश्वर की आवाज सुनता है वो परमेश्वर का है। जो परमेश्वर की आवाज सुनकर चलता है वो परमेश्वर का है। परमेश्वर का जो है वो पवित्र आत्मा से चलेगा। परमेश्वर का जो है वो परमेश्वर की बात सुनेगा। परमेश्वर का जो है वो परमेश्वर के वचन ही बोलेगा। परमेश्वर का जो है, रोमन आठ नौ में लिखा है, तो परमेश्वर का आत्मा, यीशु का, मसीह का आत्मा आप आप में है तो आप मसीह के हो। आमीन। मत्ती बारह तीस में लिखा है, मेरे जो यदि होगे तो आप इकट्ठा करना सोचोगे, बिखरना नहीं, तू इधर जा तू उधर जा, ऐसा नहीं करेंगे। इकट्ठा रहना सिखाएंगे, प्यार में रहना सिखाएंगे। आमीन। तो जो इकट्ठा रहना सिखाता है वो मसीह का आदमी है। पहला यूहन्ना तीन दस में लिखा है,
इसी से परमेश्वर की संतान और शैतान की संतान जाने जाते हैं। जो कोई धर्म के काम नहीं करता,
किसी जो यदि कोई धर्म के काम करता है,
जो कोई धर्म के काम नहीं करता वह परमेश्वर से नहीं, और जो वह और न वह जो परमे जो अपने भाई से प्रेम नहीं रखता।
तो जो धर्म के काम करता है वो धर्म परमेश्वर का आदमी है। तीन यूहन्ना एक ग्यारह में लिखा है, मेरे बच्चों अब बुरा करना नहीं, अच्छे की अनुकरण करो। अच्छा जो है वो परमेश्वर का है। आमीन। बोलो, मैं अच्छा करूंगा तो मैं परमेश्वर का हूं। मैं धर्म के काम करूंगा तो मैं परमेश्वर का हूं। यदि मैं परमेश्वर के लोगों के साथ इकट्ठा रहूंगा तो मैं परमेश्वर का हूं। यदि परमेश्वर का आत्मा, भेजा हुआ आत्मा मुझ में है तो मैं परमेश्वर का हूं। यदि मैं परमेश्वर की सुनता हूं, सिर्फ परमेश्वर की ही सुनता हूं, तो मैं परमेश्वर का हूं। यदि मैं परमेश्वर के वचन बोलता हूं तो मैं परमेश्वर का हूं। और यदि मैं पवित्र परमेश्वर की, परमेश्वर की आत्मा से चलाया चलता हूं तो मैं परमेश्वर का हूं। आमीन। तो हमें परमेश्वर से जीना है, परमेश्वर से सोचना है, परमेश्वर की ओर से हमारे दिल में, जीवन में खुशी, समझ सब हो। आमीन। तो ये वचन से प्रभु हरे को आशीष दे। God bless you, thank you. आओ प्रार्थना करें। हम पवित्र आत्मा से चलते तो है, आवाज सुनकर चलते, पर प्रभु ऐसा अनुग्रह दे कि हम मर जाए और पवित्र आत्मा हमें उठा उठा के चलाए।
हम चाहे न चाहे वही बोले, हम चाहे न चाहे वही सुनाए, वो हम चाहे न चाहे वही हमारे जीवन से काम करवाए, हम चाहे न चाहे धर्म के काम वही हमसे करवाए, हम पूरी तरह से उसको अपने जीवन को अर्पित कर दे। पिता यीशु मसीह के नाम में धन्यवादी वचनों के लिए। पौलुस ने जो बात सिखाई कि जो पवित्र आत्मा के अगुवाई में चलते हैं वो परमेश्वर के सच्चे, वो तो परमेश्वर के बच्चे हैं। और प्रभु आज हमारे जो सारे भाई बहन हैं पवित्र आत्मा के अगुवाई में चलने, चलने लगे। दुनिया की बात कभी ना सोचे, दुनिया से कभी न डरे, दुनिया की कोई ज्ञान न ले, संसार की कोई बात से चलाए न चले, न अगुवाई में चले, उनकी सोच को तुच्छ माने, संसार के ज्ञान को हल्का माने और परमेश्वर का आपकी बात को उठाए, सुने, वही सुने, ज्ञान की बात है। हाँ परमेश्वर, आपने सारी सृष्टि रची, आपका ज्ञान बड़ा ज्ञान है, हम वही सुनकर चलना चाहते और हम चाहते पवित्र आत्मा आप हमें चलाओ। ये बातें बोई जाए और हर एक भाई बहन पवित्र आत्मा के चलाए सुने, पवित्र आत्मा के चलाए लिखे, पवित्र आत्मा के चलाए खुश हो जाए, आनंदित हो जाए, पवित्र आत्मा के चलाए दया पैदा हो जाए, पवित्र आत्मा के चलाए जो बात है कर पाए, हर एक को सहाय करो। पवित्र आत्मा ये बात है हर एक जो दिल से चाहते हैं, हाँ प्रभु मेरी अगुवाई करो। आप भीतर जानते हो, हमारे हृदय को जानते हो, मन को परखते हो। हाँ प्रभु जिसने सोचा है, चाहते हैं, अगुवाई करो, मेरे भाई बहनों को अनुग्रह दो। हाँ church of the living God के हर एक जो जुड़े हुए दूर है पास है, सबके लिए यही अनुग्रह माँगता हूं। पवित्र आत्मा के अगुवाई में चले, आपकी आवाज को सुने, आपके संतों की आवाज सुने, आपकी बात जो सपनों से आए वो सुने, वचनों से सुने, संदेश से सुने और हर वक्त आपकी बात सुनकर चलने लगे और आपके बच्चे रहे, यीशु मसीह के नाम में, आमीन, आमीन। आओ प्रभु से प्रार्थना साथ में मिलकर करेंगे। हे हमारे बाप, आप जो स्वर्ग में हो, आपका राज्य आए, आपका नाम पाक माना जाए, आपकी बादशाहत आए, जैसे आपकी इच्छा स्वर्ग में पूरी होती वैसे धरती पर भी आपकी इच्छा पूरी हो जाए। हमारे दिन भर की रोटी आज हमें प्रभु देना, और जिस प्रकार हम अपराधी को, हमारे अपराध को क्षमा किया, ऐसे प्रभु आप भी हमारे अपराधों को क्षमा करो। हमें परीक्षा में मत आने दो, परंतु बुराई से बचा लो, छुड़ा लो, क्योंकि राज्य, पराक्रम और महिमा सदा पिता आपकी ही है। आमीन, आमीन। Praise Lord. God bless you. Thank you very much. Share भी करना, फिर से सुनना। Thank you.
Shalom, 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 shalom मेरे भाई, शालोम मेरी बहन, शालोम,
चलो, यहोवा रहे साथ, उसका मसीह का होगा। चलो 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 मेरे भाई, चलो मेरी बहन, चलो चलो, जिसने लहू को बहाया, आपको कलीसिया में लाया। चलो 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 मेरे भाई, चलो मेरी बहन, चलो चलो, पाक रहो साथ, हमसे रोज करो बात। चलो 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 मेरे भाई, चलो मेरी बहन, चलो चलो, हुई इस्राएल को शांति मिली, उससे भी आजादी। चलो चलो।